नमस्कार दोस्तों, इंडियन प्रीमियर लीग के फाइनल मुकाबला बारिश की वजह से आज हो पाने की गुंजाइश कम होते जा रही है। ऐसे में फैंस को चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बीसीसीआई ने आईपीएल फाइनल के लिए एक रिजर्व डे भी रखा है। यदि फाइनल मुकाबला 28 मई को नहीं होता है तो फिर अगले दिन रिजर्व डे में पूरा मैच कराया जाएगा। दोस्तों, अब सवाल उठता है कि यदि रिजर्व डे में भी मैच बारिश से रुक जाता है तो क्या होगा, आइए जानते हैं। दरअसल यदि रिजर्व डे के दिन भी बारिश होती है और एक भी गेंद नहीं डाली जाती है, यानी बारिश के कारण मैच हो ही नहीं पाता है, तो महेंद्र सिंह धोनी और सीएसके फैंस का सपना टूट जाएगा, यानी हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली गुजरात टीम को विजेता घोषित कर दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आईपीएल प्लेइंग कंडीशन के मुताबिक फाइनल के साथ साथ एलिमिनेटर, क्वालिफायर 1, क्वालिफायर 2 यदि टाई रहता है या कोई नतीजा नहीं निकलता है तो ये दो नियम लागू होंगे। पहला, जब फाइनल में विजेता तय करना हो तो दोनों टीम सुपर ओवर में एक दूसरे से मुकाबला करेगी। दूसरा, अगर मैच में सुपर ओवर भी नहीं हो पाता है तो विनर का फैसला आईपीएल की प्लेइंग कंडीशन के अपेंडिक्स एफ के तहत लीग स्टेज में जो भी टीम पॉइंट्स टेबल में ऊपर होगी उसे विनर घोषित कर दिया जाएगा। इस लिहाज से गुजरात टीम टॉप पर रही है, मगर दोस्तों मेरा इंस्टिंक्ट कहता है ये मैच जरूर होगा और as a CSK and Dhoni fan मैं तो तले धोनी के हाथ में कप देखना चाहूंगा। आपका क्या विचार है, अवश्य कमेंट करके बताएं। जय हिंद, जय भारत।